Hello my dear students, welcome you once again on my YouTube channel Angreji Academy. Dear students, देखिए आज हम डिस्कस करने वाले हैं जो बीए पार्ट जो है फर्स्ट ईयर में जो जनरल इंग्लिश का पेपर चलता है शेखावाटी जो यूनिवर्सिटी है उसका उसका डिस्कशन करने वाले हैं। ये जो जनरल इंग्लिश है, because ये हमने इसलिए डिस्कस करने का इरादा किया है क्योंकि ये जो चीज़ें हैं वो बहुत ही ग्रामेटिकल पोर्शन जो है ना उसका हम कर रहे हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग। कोई भी competition exam लीजिए, कोई भी स्कूल एजुकेशन का एग्जाम ले लीजिए, उसमें Grammar का जो पोर्शन है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए Dear students, पहला जो क्वेश्चन है वो कह रहा है कि write the correct spelling of any five words given below. जो नीचे जो शब्द दिए गए हैं उनको इसने तो फाइव पूछे हैं, बट हम क्या करेंगे इसमें सारे के सारे ही टेन वर्ड्स जो दे रखे हैं उनका सही स्पेलिंग जो है, देखिए सही स्पेलिंग का मतलब क्या हो गया, करेक्ट स्पेलिंग या फिर मिस स्पेल्ट आपसे पूछ लेंगे, आपको कोई भी एक स्पेलिंग गलत दे देंगे और उनमें से पूछ लेंगे गलत कौन सी है, तो हमें सही और गलत का अनुमान होना चाहिए। जैसे कि पहली जो स्पेलिंग है वो क्या कह रही है, सिगरेट की स्पेलिंग पूछी है। किसकी पूछी है, सिगरेट की पूछी है। तो सिगरेट देखिए ये स्पेलिंग है C I G R E T E, इसकी सही स्पेलिंग जो होगी वो होगी C I G A R E double T E. Cigarette की स्पेलिंग क्या हो गया, E double T E, cigarette. Okay, C I G A R E double T E, यहाँ डबल टी आएगा, आपको ये ध्यान रखना है। क्या रखोगे ध्यान में, डबल टी ई। ये बहुत एग्जाम में बहुत ही जो बार बार पूछी जाने वाली स्पेलिंग है ये। ओके, उसके बाद में नेक्स्ट जो आती है वो क्या कह रही है, E T I K A T E. देखो ये जो स्पेलिंग है यहाँ इसने टोटली रॉन्ग दी है। यहाँ जो स्पेलिंग है ये, इसमें जो ये कह रहे हैं सही स्पेलिंग होगी E T I Q U E T I Q U E double T E. Okay, इसको बोलेंगे एटिक्वेट। एटिक्वेट का मतलब होता है शिष्टाचार। देखिए डियर, वापस एक बार इसको रिवाइज कर लीजिए। इसने लिखा है E T I K A T E, okay, but यहाँ स्पेलिंग जो होगी करेक्ट होगी, सही स्पेलिंग वो होगी E T I Q U E double T E, etiquette. ये जो स्पेलिंग है ये है और ये भी पूछी गई है। देखो ये जो पेपर का जो लेवल है वो आने वाली अपकमिंग जितनी भी competition exam है, मान लीजिए यहाँ वीडियो एग्ज़ाम मान लीजिए, reet की मान लीजिए, कोई भी डिफेंस की एग्ज़ाम मान लीजिए, कोई भी टीचर्स की एग्ज़ाम मान लीजिए, सब के अंदर ये जो चीज़ें पूछी जाती है, सिगरेट की स्पेलिंग पूछी जाएगी। यहाँ पे ये जो है एटिक्वेट, इसका मतलब होता है शिष्टाचार, ये स्पेलिंग पूछी जाएगी। ओके, उसके बाद में नेक्स्ट जो है वो आती है आपकी फोटोग्राफ। कौन सी आई? फोटोग्राफ। फोटोग्राफ सबको आती है क्योंकि आप रोज़ फोटो लेते हो भैया, इसलिए आपकी जो फोटोग्राफ है वो क्या हो जाएगी? P H O T O, P H O T O G R A P H, ये स्पेलिंग होगी। यहाँ पे सिर्फ वैसे ऑलमोस्ट ये सही है, यहाँ एफ की जगह है पी एच होना चाहिए। क्या हो गया? P H O T O G R A P H, photograph. Okay, उसके बाद में नेक्स्ट आता है मैडनिंग। मैडनिंग की स्पेलिंग क्या होगी? एम ए डबल डी। बस इसमें आपको कुछ चेंजेस नहीं करना है। यहाँ जो है ना इसके आगे एक डी ओ लगा दो, यानी कि D D, M A D D E N I N G, maddening. कोई करने नहीं पागल कर रहा है, मैडनिंग बना रहा है। ओके, फिर आता है ये टुमारो। टुमारो की आपको सबको आती है T O M O double R O W. यहाँ जो ये एक एक्स्ट्रा एम इसमें लग गया वो नहीं आएगा। ओके, यहाँ क्या हो जाएगा? T O M O double R O W, tomorrow. Tomorrow यानी क्या होता है? आने वाला कल। उसके बाद में आती है बंगलो। देखिए ये जो स्पेलिंग है ना बार बार पूछी जाती है, बहुत अच्छा पेपर है, मुझे बहुत इंटरेस्ट आ रहा है इसको समझाने में। और ये जो चीज़ है ना आपकी एग्जाम में भी पूछी जाती है डियर। यहाँ आता है बंगलो। बंगलो की स्पेलिंग क्या होगी? आप रहते हो ना बंगलो में, तो बंगलो की स्पेलिंग भी आपको आनी चाहिए। तो यहाँ क्या होगी? B U N G A L O W. क्या होगी? B U N G A L O W, bungalow. ये स्पेलिंग होगी इसकी। कौन सी? देखो ये जो स्पेलिंग है ऐसी हैं जो बार बार पूछी जाती हैं। उसके बाद में आता है निमोनिया। क्या आता है? निमोनिया। बताइए निमोनिया की स्पेलिंग क्या होगी? यहाँ दिखने में सही दिख रहा है ना, देखो N E M O N I A, pneumonia, बिल्कुल सही लग रही है, बट ये स्पेलिंग ऐसे नहीं होगी। इस स्पेलिंग को पी आएगा इसमें।
साइकोलॉजी में पी आता ना, P S Y C H O L O G Y.
Okay, तो वैसे ही जो निमोनिया है उसमें भी पी से स्टार्ट होगा, पी एन ई यू ऐसे होगा, P N E U M O N I A, pneumonia ऐसे होगा। यानी कि पी एन ई यू जो है ना इसमें क्या हो जाएगा? साइलेंट हो जाएगा। फिर इसको बोलेंगे निमोनिया, ऐसे इसको बोलेंगे नी, इसको बोलेंगे मोनिया, निमोनिया। ये स्पेलिंग आपको ध्यान में रखनी है। उसके बाद में क्या आता है? कलेक्शन। तो कलेक्शन की आपको आती है C O double L E C T I O N. क्या हो गया? कलेक्शन हो गया, C O double L E C T I O N, यहाँ टी लग जाएगा और आई लग जाएगा, फिर ये करेक्ट हो जाएगी। पनिशमेंट की बताइए, पनिशमेंट में क्या आना चाहिए, यहाँ पे P U N I S H, यहाँ एच आ जाना चाहिए, फिर सही है। P U N I S H M E N T, punishment. उसके बाद में वीकेंड, ये बताओ वीकेंड में क्या होगा, यहाँ ये जो स्पेलिंग है ये किसकी है, वीक, वीक यानी होता है कमज़ोर, और ये वीकेंड सप्ताह के अंत के दिन की बात करें तो सप्ताह की स्पेलिंग क्या होगी भाई, वीक होगी, और उसके आगे क्या लगा दो, एंड लगा दो, तो क्या हो गया वीक एंड, क्या हो गया वीक एंड। क्लियर है क्या, समझ आ रहा है आपको? इस तरह से पहला क्वेश्चन जो है ना स्पेलिंग का, ये आपसे पूछा गया है। ओके, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। अब देखते हैं आगे। उसके बाद में जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन नंबर सेकंड आता है, ये कह रहा है कि translate the following sentences into English. यहाँ इंग्लिश में इनको क्या करना है, ट्रांसलेट करना है। ये बोला मुझे घर जाना है, तो देखो जाना है, I have to go to home, मुझे घर जाना है, I have to go to home. Okay, यहाँ पे जाना है, जाना ही है, करने वाला है, करना है, ऐसे में have to, has to. Okay, उसके बाद में करना ही होगा, जाना ही होगा, जाना है, करना है, तो इसके लिए विल हैव टू। ओके, और लास्ट में जैसे कि आगे पास्ट वाला है, करना था, करना ही पड़ा, तो उसके लिए हैव टू, हैज़ टू है, विल हैव टू, ये जो है हेल्पिंग वर्ब जो है ना, ये हमें यूज़ करनी है। तो यह कह रहा है कि मुझे, तो मुझे वो कौन हो गया, आई, सब्जेक्ट कौन है इसका, आई, तो आई क्या हो गया, I have to go home, मुझे घर जाना है। इस तरह से मेरी माँ स्कूल में पढ़ाती है, my mother teaches in school, my mother teaches in school, मेरी माँ स्कूल में पढ़ाती है। मैं एक अच्छा इंसान बनना चाहता हूँ, आई वांट टू बिकम कर दो चाहे बी कर दो, I want to be a good human being. Okay, I want to be a good person भी कर सकते हो, I want to be a good, I want to be a genius, I want to a, want to be good person, that is right. मैं एक अच्छा इंसान बनना चाहता हूँ, I want to be a good person. Okay, मैं कक्षा में प्रथम आना चाहता हूँ, I want to get first position कर दो, I want to come first in class. Okay, वैसे अप्रोप्रिएट क्या है, I want to come first in class. I want to get first in class. Both are right. मैं बहुत बड़े घर में रहती हूँ। I live in a big house. I live in a big house. इस तरह से आपका क्या हुआ, सेकंड क्वेश्चन जो है वो कंप्लीट हुआ। उसके बाद में नेक्स्ट आपका आता है translate the following sentences into Hindi. अब आपको हिंदी में करने हैं। ओपन द डोर, दरवाज़ा खोलो। ओके, साक्षी जो है, Shashi Karan is an excellent writer. Shashi Kiran is an excellent writer. Shashi Kiran है वो एक एक्सेलेंट का मतलब सर्वश्रेष्ठ, एक्सेलेंट का मतलब क्या हो गया, सर्वश्रेष्ठ। राइटर का मतलब क्या हो गया, लेखक। शशि किरण जो है यहाँ पे एक क्या है, बहुत ही एक्सपर्ट, बहुत ही सर्वश्रेष्ठ राइटर है, बहुत ही एक्सेलेंट राइटर है। यहाँ पे सीधा शुद्ध हिंदी में क्या करोगे कि शशि किरण वो एक सर्वश्रेष्ठ राइटर है, लेखक है मतलब, ठीक है। Madhu likes to cook food, Madhu भोजन पकाना पसंद करती है। Arun stays in Australia, Arun Australia में रहता है, सॉरी अरुण स्टे, स्टे का मतलब ठहरना, अरुण ऑस्ट्रेलिया में ठहरता है। आई लाइक रीडिंग, मुझे पढ़ना पसंद है। ओके, ये ओपन द डोर, दरवाज़ा खोलो। Shashi Kiran is an excellent writer, एक सर्वश्रेष्ठ राइटर है। मधु है भोजन पकाना पसंद करती है। अरुण ऑस्ट्रेलिया में ठहरता है। आई लाइक रीडिंग, मुझे पढ़ना पसंद है, ठीक है। उसके बाद में अगला कह रहा है अनार। चलो अनार की स्पेलिंग बताओ, बोलिए। अनार की स्पेलिंग आती है क्या आपको? अनार तो रोज़ खाते हो लेकिन स्पेलिंग भी तो आनी चाहिए। लिखिए P O M E G R A N A T E, pomegranate. क्या हो जाएगी? Pomegranate. P O M E G A N A T E, G R A N A T E. समझे क्या? वापस बोल रहा हूँ मैं, P O M E G R A N A T E, ठीक है। P O M E G R A N A T E, pomegranate. Pomegranate का मतलब क्या हो गया? अनार हो गया, ठीक है। अब आता है आत्मा। आत्मा कौन सी? सोल। सोल का मतलब क्या हो गया? आत्मा हो गया। एक होता है एस ओ एल ई, ये भी सोल होता है, ये स्पेलिंग मत कर देना। ये सोल कौन सा? वो जो शूज होता है ना, जूता होता है, उसकी सोल होती है ना, तली, उसको बोलेंगे। और ये आत्मा जो है ना, वो इस सोल को बोलेंगे। ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। ये राइट है इसमें। देखो इसमें अगला जी है कसरत। कसरत की क्या होती है भाई? एक्सरसाइज।
E X E R C I S E, exercise, E X E R C I S E, exercise का मतलब क्या हो गया? कसरत हो गया। प्रैक्टिस मत कर देना, इसकी एक्सरसाइज ही करना, ये कसरत तो वो है, ठीक है। उसके बाद में देखो इसमें लिखा है वाइस वर्सा। वाइस वर्सा का मतलब क्या हुआ? वाइस वर्सा का मतलब हो गया उल्टा। अब हमें वाइस वर्सा में काम करना है, यानी कि थर्स्ट, इसका उल्टा, यानी कि ये इंग्लिश में ना तो इसका हिंदी में बनाना है। थर्स्ट का मतलब क्या हो गया? प्यासा, प्यासा। प्रीशियस का मतलब क्या हो गया? प्रीशियस का मतलब तो हो गया बहुमूल्य। ओके, प्रीशियस बहुमूल्य। इस तरह से आपका ये जो हिंदी के वर्ड हैं इनको इंग्लिश में चेंज करवाया है। उसके बाद में अगला जो आता है वो आता है fill in the blanks with appropriate form of tense. Tense भरने, देखिए अब आप कहोगे सब टेंस तो बहुत सरल हैं, चलो देखते हैं भाई सरल हैं तो कैसे अब इनको करेंगे, ठीक है, देखते हैं। देखिए टेंस वाला देखते हैं। यहाँ ये कह रहा है कि I blank walk so fast that I was really tired. देखो यहाँ देखो I was really tired, इसका मतलब ये वाली क्लोज है वो पास्ट में है, ये वाली क्लोज किसमें है? पास्ट में है, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाली पास्ट में तो ये भी पास्ट में होनी चाहिए ना, इसलिए I worked आएगा इसमें, यानी कि इसकी सेकंड फॉर्म बन जाएगी worked. I worked so fast, मैं इतना तेज वर्कड किया, चला कि I was really tired, मैं थक गया, ठीक है बेटा, समझ आया। उसके बाद में अगला कह रहा है I blank know that he was going, तो देखो ये वापस वहीं आ गया वॉज गोइंग, तो ये भी क्लोज किसमें है? पास्ट में है, तो ये भी किसमें होनी चाहिए? पास्ट में होनी चाहिए, ठीक है। तो आई के एन ई डब्ल्यू, इसमें कौन सी फॉर्म आएगी? न्यू, सेकंड फॉर्म आ जाएगी, नो की सेकंड फॉर्म न्यू, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट आता है Ali blank hope to come first in class. तो देखो इस सेंटेंस के अंदर कोई भी ऐसा इंडिकेशन नहीं है कि ये पास्ट में है क्या, इसलिए उसके हमेशा से ये इनहेरेंट क्वालिटी है उसमें, ठीक है, कि उसके हमेशा से ये आशा रहती है कि वो फर्स्ट आए। ओके, क्या है? फर्स्ट आए, तो इसमें क्या हो जाएगी? अली हॉप्स, यहाँ हॉप्स हो जाएगा इसमें, ठीक है। वो पहले आया था ना, वो हमेशा ही फर्स्ट आना चाहता है, वो वाला है। ओके, अली हॉप्स, तो इसमें क्या जाएगा? H O P E S, okay, ये है। उसके बाद में आता है Kasim blank think that they would give. देखिए ये क्लोज तो बन गई, सही है, लेकिन यहाँ पे वुड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, इसलिए इधर जो है ना, इधर वुड है तो इधर सेकंड फॉर्म होनी चाहिए। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, thought, T H O U G S T. ये कुछ क्लोज ऐसी हैं, जैसे कि वुड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिया है, अगर यहाँ पे प्रेजेंट, सॉरी फ्यूचर सिंपल होता ना यहाँ पे इस क्लोज में, तो यहाँ प्रेजेंट सिंपल होता। इस तरह से यहाँ वुड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है तो यहाँ सेकंड फॉर्म, वो कंडीशन नहीं है क्या, वो वाली कंडीशनल सेंटेंस की सेकंड कंडीशन है, थर्ड कंडीशन है, उसमें ये वाला रूल, तो वो रूल इस पर लागू होगा। ओके, नेक्स्ट क्या आता है, देखो ये जो क्वेश्चन है ना पाँच का, फिफ्थ क्वेश्चन, इसको थोड़ा ध्यान से समझना। Tenzing had done all that, यहाँ पे ये हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म आ गया। देखो आपको ध्यान से समझना है, ये सेंटेंस आपके आएगा। यहाँ ये हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो आपने सुना होगा कि हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म तो दूसरी क्लोज में वर्ब की सेकंड फॉर्म, ये तो कंफर्म हो गया कि आएगी तो कौन सी फॉर्म, सेकंड फॉर्म आएगी इसमें, ठीक है। अब देखो यहाँ ब्लैंक, अ, जो है कोष्टक है उसमें दे दिया इज, क्या दे दिया, इज दे दिया, और इज दे दिया तो यहाँ आपको ये देखना है कि इस इज में ये पास्ट फॉर्म जो है इनकी वो क्या होती है, पास्ट फॉर्म। ये इज एम आर क्या है भाई, ये वर्ब की सेकंड फॉर्म का मतलब बी की फॉर्म पूछी है इन्होंने, तो बी की फॉर्म पूछी, थर्ड फॉर्म पूछता तो क्या आता, बीन आता। ओके, और यहाँ सेकंड फॉर्म बी की फर्स्ट फॉर्म कौन सी होगी, इज एम आर, समझ रहे हो ना मेरी बात। फर्स्ट फॉर्म कौन सी होगी, is am are, second form होगी वाज और वर, तो यहाँ ऑल that, तो यहाँ इज की जगह क्या आ जाएगा, ऑल that वर नेसेसरी, यहाँ वर आ जाएगा। कैसे आया वर, इस ऑल के कारण आया, ऑल प्लूरल शो करा ना, इसलिए वर आ जाएगा। तो इज का पास्ट क्या हो गया, वर हो गया, और यहाँ पे वर नेसेसरी, ऐसे सेंटेंस बनेगा। समझ आ रहा है क्या आपको? ये क्वेश्चन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। इस तरह से आपका सेंटेंस, अ, ये जो है कंप्लीट हुए। उसके बाद में punctuate the following passage, punctuate करना, देखो इसको पंक्चुएट को मतलब क्या हो गया, पंक्चुएशन, ठीक है। तो इसमें देखिए ये करना, नोविंग द डिफिकल्टी अहेड, फिर यहाँ कोमा आएगा। पंक्चुएशन का मतलब हो गया जहाँ पे ज़रूरत है वहाँ कोमा लगाना, इन्वर्टेड कोमा लगाना, ठीक है ना। पंक्चुएशन मार्क आपने पढ़े होंगे, तो वहाँ पे कोमा लगाना, इन्वर्टेड कोमा लगाना, यहाँ पे कोई कैपिटल में नहीं है तो कैपिटल लगाना, फुल स्टॉप के बाद में कैपिटल, ये सारी चीज़ें इनको बोलते हैं पंक्चुएशन बोलते हैं। अब देखो नोइंग द डिफिकल्टी अहेड, यहाँ कोमा लगेगा, गॉड में जी बड़ा आ जाएगा, जी ओ डी ऐसे होता है, गॉड एश्योर्ड जोशुआ, ठीक है, जोशुआ एश्योर्ड जोशुआ, फिर कोमा लगी, ये इन्वर्टेड कोमा में होगा, ये कौन सा, I will be with you, और फिर यहाँ फुल स्टॉप लग जाएगा ऐसे, समझे क्या, यहाँ क्या लग जाएगा, फुल स्टॉप लग जाएगा, और ये किसमें होगा, इन्वर्टेड कोमा में होगा, क्योंकि स्टेटमेंट बोला कि I will be with you, God assured Joshua, God ने अश्योर किया, आश्वासन दिया जोशुआ को कि I will be with you, तो ये तो इन्वर्टेड कोमा में हो जाएगा, ओके, और यहाँ कोमा लग जाएगा, फिर यहाँ फुल स्टॉप आ जाएगा। फिर अगला बोल रहा है ये कि his help would come in part through Joshua's obedience to God's command, तो यहाँ सीधा सा इन्वर्टेड कोमा ये हट जाएगा भाई, यहाँ फुल स्टॉप है तो ये इज सही है, तो यहाँ ये जो है ना, ये इन्वर्टेड कोमा वाला जो दे रखा है ये नहीं आएगा अब यहाँ पे। His help, okay, his help would come in part through Joshua's, यहाँ पे देखो एक चीज़ और ध्यान रखना, यहाँ जोशुआ में जो जे है ना ये भी कैपिटल आएगा, यहाँ पे जोशुआ ऐसे होगा, ये देखो ये आ रहा ना इसके जैसा, इसके जैसा आएगा, ठीक है। यहाँ पे शॉर्ट है तो आपको शॉर्ट नहीं बोलना है, यानी कि, अ, जो स्मॉल लेटर है उसमें नहीं लिखना है। यहाँ तक आ गया गॉड, अ, गॉड्स कमांड्स तक आ गया। फिर आ गया so God instructed him to, so God instructed to him, instruct किया। देखो अब देखो कितनी इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे आपको देखना है। टू आ गया, अब इसके बाद में टू आ गया तो ये जुड़ गया, जुड़ा है तो यहाँ पे जो इन्वर्टेड कोमा है ना ये हट जाएगा। क्या हट जाएगा? कभी भी डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाते समय हमारे जो इन्वर्टेड कोमा की जो भी जो स्टेटमेंट है ना वो इन्वर्टेड कोमा हटा तो हटाते हैं ना, फिर उसके बाद में जो स्टेटमेंट होता है वो चेंज करते हैं, तो इसलिए इसमें ये हट जाएगा और यहाँ क्या लग जाएगा, के क्या आ जाएगा छोटा, यानी कि टू, और फिर छोटा के हो जाएगा तो फिर कीप, ठीक है, दिस बुक ऑफ लॉ, ठीक है, दिस बुक ऑफ लॉ ऐसे करके, और फिर यहाँ फुल स्टॉप लग जाएगा। समझ आया क्या आपको? उसके बाद में देख, अब आता है आपका मॉडल्स वाला, fill in the blanks with appropriate modals. Modals भरने इसमें, देखिए मॉडल्स मैंने वैसे करा रखे हैं आपको, लेकिन फिर भी आपको देखना है इसमें कौन कौन से मॉडल पे। एबिलिटी आया है, पहला क्वेश्चन कर रहा है कि I blank fly in aeroplane, ability, ability के लिए कौन सा मॉडल आता है बताओ? एबिलिटी के लिए कौन सा मॉडल आता है? एबिलिटी पास्ट में हो तो कुड आएगा और प्रेजेंट में हो तो क्या जाएगा, कैन। तो इसमें क्या जाएगा, can. I can fly an aeroplane, मैं एरोप्लेन उड़ा सकता हूँ। ड्यूटी के लिए, ड्यूटी के लिए शुड, ओके शुड यानी कि they should help him. Permission, permission यहाँ पे क्या कर रहा है, परमिशन ले रहा है, तो इसमें ऑलमोस्ट जो परमिशन होती है ना इनफॉर्मल परमिशन, यहाँ वैसे शो नहीं कर रखा, आप लोग लिखोगे मे आई गो होम, मैं भी कर सकते हो परमिशन के लिए, वैसे पोलाइट परमिशन है, लेकिन यहाँ पे परमिशन कोई नहीं दिया तो इसमें आप लोग कैन भी कर सकते हो, कैन आई गो, क्या मैं जा सकता हूँ? ओके, फिर आ गया polite question, may I have a word with you. Okay, यहाँ पोलाइटली क्वेश्चन कर रहा हूँ, या फिर कुड भी कर सकते हो आप। उसके बाद में नेक्स्ट क्या है, एक्सप्रेस स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन। देखिए डिटर्मिनेशन जहाँ पे आएगा ना, स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन, वहाँ पे आई और वी के साथ सेल आता है ना, बाकी सब्जेक्ट के साथ में विल आता है, लेकिन इसमें उल्टा होता है, आई और वी के साथ विल और बाकी के साथ में सेल। तो यहाँ क्या आ जाएगा, सेल आ जाएगा। इस तरह से आपका क्या हुआ, ये जो पेपर है वो सॉल्यूशन, इसका सॉल्यूशन हुआ। और ये मैंने इसलिए करवाया है क्योंकि आपकी जो आने वाले एग्जाम्स हैं उनमें ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Okay, thanks for watching my video. आपको अच्छा लगे तो शेयर कीजिए और कुछ कमेंट बॉक्स में आपको कमेंट करना है। ओके।